Hello students, myself Kavita Yadav, SS teacher, SURAJ SCHOOL MAHENDERGARH। बेटा हमारा क्लास 10th का टॉपिक चल, नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे आज हम क्लास 10th का Geo का लेसन नंबर 4, जिसका नाम है Manufacturing Industries। अब सबसे पहले मैन्युफैक्चरिंग को, मैन्युफैक्चरिंग को अगर हम हिंदी में कहेंगे तो इसको विनिर्माण कहते हैं। मैन्युफैक्चरिंग को हिंदी में विनिर्माण कहते हैं। अब सबसे पहले तो जब मैन्युफैक्चरिंग का नाम हो गया तो हमें ये पता करना होगा कि मैन्युफैक्चरिंग होता क्या है। अब देखो क्या होता है manufacturing. Production of goods in large quantity after processing from raw material to more valuable product. जब हम बहुत बड़ी लार्ज क्वांटिटी में रॉ मटेरियल के को प्रोसेस करके उसको एक वैल्यूबल प्रोडक्ट में चेंज कर देते हैं तो वह मैन्युफैक्चरिंग कहलाता है। फॉर एग्जांपल शुगर है, शुगर केन है, वो एक रॉ मटेरियल है, उसको हम प्रोसेस करके उसको चेंज कर देते हैं हम शुगर में, तो वो हमारा मैन्युफैक्चरिंग हो गया। मैन्युफैक्चरिंग को हम सेकेंडरी सेक्टर भी कहते हैं। जैसे हमारे इकोनॉमी के 3 सेक्टर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टेरिटरी। तो जो मैन्युफैक्चरिंग आता है वो हमारा सेकेंडरी सेक्टर में आता है। सेकेंडरी सेक्टर मैन्युफैक्चरिंग होता है जिसमें हम रॉ मटेरियल को एक वैल्यूबल प्रोडक्ट में चेंज कर देते हैं, वो हमारा मैन्युफैक्चरिंग कहलाता है। अब हम देखते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग जो है वो हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बैकबोन क्यों है। Manufacturing sector is consider as the backbone of economic development. जो मैन्युफैक्चरिंग है वो हमारे इकोनॉमिक जो डेवलपमेंट है, जो हमारा आर्थिक विकास है, उसकी बैकबोन, उसको मैन्युफैक्चरिंग को बैकबोन कहा जाता है किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट के लिए। क्यों कहा जाता है, इसके मैनी रीज़न है। First, it help in modernising agriculture. जो हमारा मैन्युफैक्चरिंग है वो सबसे पहले वो हमारे एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइजिंग करता है। Number 2, it helps in helps in providing job in secondary and tertiary sector. Manufacturing जो है वो हमें सेकेंडरी और टेरिटरी सेक्टर में जॉब प्रोवाइड करता है। अब ये कैसे प्रोवाइड करता है? सेकेंडरी सेक्टर में इंडस्ट्रीज खुली, वहाँ पे सामान बना, ये हमारा सेकेंडरी सेक्टर हो गया। अब सेकेंडरी सेक्टर के बाद उस सामान को मार्केट तक ले जाना, मार्केट तक, दुकानों तक, गोदामों तक पहुंचाना, जो काम होता है वो सारा टेरिटरी सेक्टर में होता है। जैसे हमारा ट्रांसपोर्ट हो गया, ट्रांसपोर्ट टेरिटरी सेक्टर में आता है, मैन्युफैक्चरिंग में सामान बन गया, लेकिन अगर ट्रांसपोर्ट नहीं होगा तो वो वहाँ तक, बाजार तक या मार्केट तक पहुँचेगा कैसे?
तो ये ये कह रहा है कि हेल्प इन प्रोवाइडिंग जॉब, जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग है वो प्रोवाइडिंग करती है, जो प्रोवाइड करती है in secondary and tertiary sector. तीसरा इसमें जो क्या है, थर्ड रीजन, रिड्यूस, ये घटा देती है अनएम्प्लॉयमेंट एंड पॉवर्टी। अब इंडस्ट्रीज खुलेगी, लोगों को जॉब मिलेगी, बहुत ज़्यादा लोग जॉब को जॉब प्रोवाइड मिलेगी, जॉब प्रोवाइड होगी तो अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि बेरोजगारी खत्म होगी कुछ हद तक, एंड पॉवर्टी, पॉवर्टी खत्म होगी, लोगों को पे मिलेगी, पे से वो अपना काम चलाएंगे, इससे पॉवर्टी रिड्यूस होगी और अनएम्प्लॉयमेंट रिड्यूस होगा। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट, अ, होगा पॉइंट, एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट का मतलब जो हमारा सामान है, जो हमारा मैन्युफैक्चर्ड हुआ है, जो हमारा सामान बन गया, उसको हम एक्सपोर्ट करते हैं, भेजते हैं दूसरे देशों में भेजना, वो एक्सपोर्ट कहलाता है। दूसरी जगह पे भेजना एक्सपोर्ट कहलाता है। एक्सपोर्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग गुड्स, जो मैन्युफैक्चरिंग गुड्स यानी कि जो सामान हमें बनाया है उसको जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, एक्सपेंड ट्रेड एंड कॉमर्स, ये हमारे व्यापार को और कॉमर्स को यानी कि ट्रेड एंड कॉमर्स, वाणिज्य के और व्यापार को बढ़ावा देता है। पॉइंट फाइव, it bring, जो इंडस्ट्रीज है, it brings in much need foreign exchange. जो हमारी इंडस्ट्रीज है वो हमारी फॉरेन एक्सचेंज करती है, फॉरेन एक्सचेंज लाती है। एंड लास्ट पॉइंट है एग्जाम्पल कि कॉटन जैसे इंडस्ट्रीज में क्या क्या आएगा, cotton textile industry and iron and steel industry. Cotton textile industries को हम एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज भी कहते हैं, और आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज हमारी है ही कि जो हमारे, उम, जो बड़ी बड़ी जो इंडस्ट्रीज होती है, iron and steel industry, cotton industry हमारी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज है। उसके बाद जो हम आता है, ये तो हमने अब तक क्लियर कर दिया कि मैन्युफैक्चरिंग क्यों ज़रूरी है, मैन्युफैक्चरिंग से क्या क्या होता है, एग्रीकल्चर में मॉडर्नाइजिंग आता है, फॉरेन एक्सचेंज होता है, अनएम्प्लॉयमेंट एंड पॉवर्टी रिड्यूस होती है, ये सारी चीज़ें। अब एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रीज, अब सबसे बड़ी बात यह है कि एग्रीकल्चर और industries both are depend on each other, ये दोनों ही एक दूसरे पर डिपेंड है। Agriculture and industry go hand in hand. अभी गो हैंड इन हैंड का मतलब है एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज को अपने जो रॉ मटेरियल्स है वो प्रोवाइड करते हैं, इंडस्ट्री रॉ एग्रीकल्चर को देता है, इसलिए दोनों गो हैंड टू हैंड है, एक दूसरे के पूरक है। अब वो कैसे है, the agro industry, अभी मैंने बताया था जो कॉटन इंडस्ट्री है उसे हम एग्रो इंडस्ट्री, एग्रो इंडस्ट्री वो इंडस्ट्री होती है जो रॉ मटेरियल के लिए एग्रीकल्चर पे डिपेंड होते हैं, उसे हम एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज कहते हैं। जितनी भी हमारी इंडस्ट्रीज है जो रॉ मटेरियल के लिए हमारे एग्रीकल्चर पे डिपेंड होती है वो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज हो जाती है। The agro industry in India have given a major boost to agriculture by rising its production. It produce equipment like, अब जितनी भी हमारी एग्रो इंडस्ट्रीज है उसके जो इक्विपमेंट है, उसके जो औजार जो हम यूज़ करते हैं, उसमें जो इक्विपमेंट यूज़ होते हैं वो सारा कौन देता है हमें? इंडस्ट्रीज देती है। पहले एंशियंट टाइम में जब हमारी एग्रीकल्चर होती थी तो लोग कैमल से और इनसे बुल कार से इनसे अपनी खेती बाड़ी करते थे। जो हमारे फर्टिलाइजर्स होते थे, मैन्योर होता था, फर्टिलाइजर्स नहीं थे। अब जो मैं इंडस्ट्रीज आ गई तो उसने एग्रीकल्चर को ट्रैक्टर दे दिया, हार्वेस्टर दे दिया, थ्रेसर दे दिया। इंडस्ट्रीज ने एग्रीकल्चर को ये सारे मॉडर्न इक्विपमेंट दिए। दूसरी तरफ इंडस्ट्रीज ने एग्रीकल्चर को क्या दिया? On the other hand industries are run on agriculture. जो एग्री इंडस्ट्रीज है वो हमारी एग्रीकल्चर रन करती है उसको। जैसे कॉटन इंडस्ट्रीज है, कॉटन इंडस्ट्री अगर हम कॉटन को नहीं उगाएँगे, जो जिसे हम हिंदी में कपास कहते हैं, कपास को नहीं उगाएँगे तो कॉटन इंडस्ट्री कैसे चलेगी? अगर हम शुगर केन नहीं, अगर हम उसको प्रोड्यूस नहीं करेंगे तो शुगर इंडस्ट्रीज कैसे कैसे चलेगी? जूट, एडिबल ऑयल, ये जो सारी इंडस्ट्रीज हैं हमारी, ये जो सारी इंडस्ट्रीज हैं, इन ये जो इंडस्ट्रीज है ये सारी एग्रीकल्चर पे चलती है। और जो इंडस्ट्रीज है वो हमारे एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइजिंग करता है, ये सारी चीज़ें उसको देते हैं ताकि हमारे जो काम है वो अब आसानी से होने लग गया। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो एग्रीकल्चर है और जो हमारी इंडस्ट्रीज़ है वो दोनों हैंड टू हैंड है, यानी कि वो दोनों एक दूसरे के पूरक है। I hope you will understand this topic very well. Thanks, have a nice day.